बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Aaj Kiya banao मैं मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बहुत ही टेस्टी बनने वाला ये चॉकलेटी मूस, जो कि बहुत वेलवेटी टेक्सचर का बनता है और बहुत ही मज़े का बनता है ये। चलिए आइए इसे बनाते हैं। एक बाउल लिया है मैंने और इसमें मैं कॉर्नफ्लावर शामिल करूँगी फाइव टेबल स्पून भरकर। आप लोग चाहें तो कॉर्नफ्लावर की जगह पे वनीला कस्टर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। और कोको पाउडर इसमें मैं शामिल करूँगी तकरीबन फोर टेबल स्पून भर के हैं। अब एक पतीली को लिया मैंने, उसके ऊपर एक रखूँगी स्टेनर और इस तमाम खुश्क अमेज़े को मैं छान लूँगी ताकि किसी किस्म की कोई गुठली वगैरह ना रहे। अब इसमें मैंने शामिल किया फुल क्रीम मिल्क, तकरीबन एक लीटर दूध मैं लूँगी। दूध रूम टेम्परेचर पे ही होना चाहिए और इसको हम थोड़ा थोड़ा सा करके इस अमेज़े में मिक्स करते जाएंगे। साथ ही इसमें मैं क्रीम शामिल करूँगी जो घर के रेगुलर दूध के ऊपर मलाई आती है, मैं वही वाली मलाई इसमें यूज़ कर रही हूँ। तकरीबन एक कप स्पून्स के हिसाब से देखें तो तकरीबन फोर टेबल स्पून है ये। ये इतना मज़े का चॉकलेट मूस है, इसमें कोई आपको प्रॉपर मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है। चीनी इसमें मैंने तकरीबन दो कप भर कर ली है। आप लोग मीठा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं चीनी को उसके हिसाब से। हंड्रेड ग्राम मैंने इसमें डार्क कंपाउंड चॉकलेट है वो शामिल की है। आप लोग चाहें तो इसमें डेयरी मिल्क भी शामिल कर सकते हैं, जो भी चॉकलेट आपको दस्तयाब है आप लोग इसमें डाल सकते हैं। इसे हम लोग चूल्हे पे रखेंगे और फ्लेम हम लोगों ने अपना मीडियम टू स्लो रखना है और इसे मुसलसल हिलाएंगे हैंड बीटर की मदद से ताकि जो कॉर्नफ्लावर है वो बिल्कुल भी गुठलियों में ना तब्दील हो। इसको बनाते हुए तकरीबन हम लोगों को एक ही चीज़ का ख्याल रखना है कि हम लोगों ने इसे मुसलसल हिलाना है। अब मैंने एक स्पैचुला ले लिया, उसकी मदद से इसे मिक्स करूँगी और ये देखिए इसमें जब बबल्स बनने शुरू हो जाएं तो समझिए आपका मूस जो है वो बिल्कुल तैयार है। मैं इसकी सर्विंग ग्लासेस में कर रही हूँ। आप लोग चाहे तो बॉल में भी डाल सकते हैं मेरी तरफ, क्योंकि मेरे बच्चों के फ्रेंड्स आए हुए थे और मैंने उनके लिए स्पेशल ये चॉकलेट मूस बनाया है, तो इसलिए मैंने इसकी सर्विंग इस तरह की रखी है। ये मेरे पास चॉकलेट पाउडर है, इसे मैं इसके ऊपर डस्ट कर दूँगी। आप लोग चाहें तो इसकी जगह कोको पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करें कि आप लोगों को मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं या आप कौन सी वाली वीडियोस देखना ज़्यादा पसंद करते हैं, ताकि मैं आप लोगों के साथ वही वाली रेसिपीज़ शेयर करूं।
और इसको तकरीबन हम लोगों ने आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है ताकि ये अच्छा सा सेट हो जाए। ये देखिए आधे घंटे के बाद मैंने इसे निकाला है, कितना मज़े का खूबसूरत लग रहा है।